मेरा नाम रोहित है और मैं मुझे फ्टरनगर यूपी का रहने वाला हूँ मुझको 12 साल हो गए है कंटिन्यूसली इस पैक्स लगाए हुए काफी टाइम से मैं सोच रहा था कि किसी भी तरीके से इस चसमे से चुटका रहा पाया जाए लेकिन हमेशा थोड़ा सा मन में डर लगा रहता था फिर नहीं मैंने खुद को रेडी किया नहीं वही अब तो चस्मा हटवाना ही है उसके बाद डारेक्ट में गूगल गया मैंने सबसे पहले फाइंड किया कि भई अभी फिलाल के टाइम में कौन से टेक्नोलोजी लेटेस्ट चल रही है जिससे कि हमारा जो स्पैक्स है हट जाए कौन इसको एप्रूव करता है कैसे है मैंने काफी चीजेस के बारे में पढ़ी स्टडी करी फिर मैंने सर्च किया कि अभी फिलाल के टाइम में इंडिया में कौन इसको प्रवाइड कर रहा है इस टेक्नोलोजी से चस्मा अटा रहे है तो मुझको उस टाइम पता लगा एक आई सेवन होस्पिटल लाजपत नगर साउथ डेली के बारे मुझको पता लगा कि यहां पर जो चस्मा यह उटाया जाता है इसी टेखनीक के तुरूप तो फिर मैंने खुद को प्रिपेर किया कि बई चलो एक बार देख लेते हैं उसके बाद काफी प्रोब्लम आती थी चस्म्य से मैं पढ़ाता हूं तो काफी टाइम तक होता है कि मैं पढ़ाते पढ़ाते मुझको सर में दर्ध हो जाता था कई बार ऐसा हो तो मैं च्टेपिटल को लेकर अपना पहुज गया सब ये बाद मुझको सबसे पहले 2007 जिन भी जा गया सबसे पहले करनिया के टाइस हुए उसके होने बाद मेरा नवर्स है कितना नंबर लेट आइज में घ् оноکहितना है सामने स्क्रीन ग Алज मेरे और कह शो Precis मbuild that economic खुझको नीचे फिर भीजा गया में तरह में टेस्ट हूआ और राइनेश का टेस्ट हो एक जुट पर एक डाली फिर उसके बाद मुझे सारी रिपोर्ट्स लेकर में राहिल चोदरी सर के बास पोच्छा उन्हों ने वेरी सारी पोर्ट्स चेक किये कि बई रेटीन अच्छ मैं तो कली करा लोगा तो फिर मेरा तीस तारीक को अपोइंटमेंट फिक्स हो गया चार वजे सामकी है कि आज हमारा सेकेंड डेय है कॉंट्यूरा विजन पैक्स रिमूबल जो टेक्निक है उससे हमारा लेजर होना है उसके लिए हम मुझे फनगर से निकल चुके है जैसे साम ने यह बोड लगा हुआ है चसमा लगाने के बाद तो मुझे को किलिर दिखला है लेकिन यदि में चस्मा हटाऊ तो मुझे कुछ नहीं दिखाए दे रहे हैं तो इसी वज़े से मैं काफी दिन परेशान होने के बाद मैंने डिशीजन लिया है कि मुझको जो अपने स्पै नहीं है कि इसमें चीर फाड है या कुछ कट लगाएंगी है नर्वसनेस तो है और देखते जो भी होगा पोटी में हाई फ्रेंड्स आज जो है वो मेरा थड़ डे है आई सेवन होस्पिटल में जो तीसरा दिन जो आज है मैं फोलो आफ के लिए था चेक अप होते हैं नोर्मली वीजन चेक होता है कि आपकी जो क्वालिटी है वो लेजर के बाद आपकी इंप्रूग हुई है नहीं हुई है थीक है विजन ठीक है विजन कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रहा है यह तो नहीं कुछ हो रहा है एक बचस्माट आज अर लास्त लाइन परिये एक फ्टी आर पी एच जैर्ड यू लास्त लाइन जो है नहीं 6 6 आपको फॉर वीक्स के बाद एक बार और आना है फुलाफ के लिए चेक करने के लिए कल मेरा लेजर हुआ है ओपरेशन कॉंट्यूर विजन जो हुआ है सामके टाइम तो वह एक जो एंटार जो प्रोसिस था कंप्लीट जो प्रोसिस था वह बिल्कुल पेनलेस था जब मुझको लिटाया गया मैं ओटी गया उप तो उसके बाद मुझको कुछ ऐसा बिल्कुल भी फिल नहीं हुआ कि मेरी आँख में धर्द हो रहा है या कुछ अंदर कट लगा है या कुछ सुई चुभाई गई कुछ नहीं वो कम्प्लीट प्रोसिस जो है कम्प्लीट ली पेनलेस रहा है काफी अच्छा एक्सपीरियनस रहा है कल जब तक मेरा लेजर नहीं हूँ आथा से पहले बिना चस् जाते हैं तो आपने देखा होगा कि एक गोगल जेकर जाते हैं और एक यूज करते हैं तो बार बार फोटो किलिक कराने के लिए परले स्पैक्स उतार दे फिर गोगल यूज करते हैं तो अब वह भी प्रोब्लम नहीं फिस करनी होगी